नमस्कार, आइए आज हम देखते हैं कक्षा 11 के अध्याय 4 क्रमचय एवं संचय के मॉड्यूल 4 को। इस मॉड्यूल के अंत में हम क्या जान जाएंगे, एक बार देखते हैं। हम जानेंगे कि संचय क्या होता है, क्या संचय और क्रमचय में कोई संबंध है, इसको हम जानेंगे, और क्रमचय के सूत्र के आधार पर हम संचय का सूत्र भी देख पाएंगे। संचय के सूत्र के साथ कुछ नियम भी हम इसमें जान जाएंगे, जिसके आधार पर हम इनके अभ्यास के प्रश्नों को बहुत आसानी से कर पाएंगे। तो आइए आगे देखते हैं। मान लीजिए 3 लॉन टेनिस खिलाड़ियों एक्स वाई जेड का एक समूह है। 2 खिलाड़ियों की एक टीम बनानी है। अब ये टीम हम कितने प्रकार से बना सकते हैं? एक्स वाई जेड 3 खिलाड़ी हैं, हमें टीम बनानी है। हमने पहली टीम बनाई एक्स वाई, दूसरी बनाई एक्स जेड और तीसरी बनाई वाई जेड। क्या मैं इसमें वाई एक्स, जेड एक्स या जेड वाई करके और टीम बना सकता हूं क्या? नहीं बना सकते, क्योंकि क्रम बदलने से टीम नहीं बदलती। अर्थात मेरी जो टीम बनेगी वो केवल 3 बनेगी, 6 नहीं बनेगी। इसी प्रकार अगर मैं अगला देखता हूं, 12 व्यक्ति एक कमरे में मिलते हैं और प्रत्येक व्यक्ति अन्य सभी व्यक्तियों से हाथ मिलाता है। हम जानते हैं अगर ए ने बी से हाथ मिलाया या बी ने ए से हाथ मिलाया, एक ही संचय हो सकता है, दो अलग-अलग मान नहीं हो सकते। यानी यहां भी क्रमचय नहीं, संचय होगा। तीसरा उदाहरण देखते हैं। 7 बिंदु एक वृत्त पर स्थित हैं। इन बिंदुओं को मिलाकर कितनी जीवाएं खींची जा सकती हैं? अगर हम वृत्त को देखें तो वृत्त में कोई बिंदु ए है और दूसरा बिंदु बी है। यदि हम ए को बी से मिलाएं तो एक जीवा बनती है। क्या हम ये कह सकते हैं कि हमने बी को ए से मिलाया तो हमारी दूसरी जीवा हो गई? नहीं कह सकते। तो जहां क्रम महत्वपूर्ण नहीं होता वहाँ हम उसे संचय कहते हैं। अर्थात किसी संचय में चयनित वस्तुओं का क्रम महत्वपूर्ण नहीं होता है, जबकि क्रमचय में क्रम ही महत्वपूर्ण होता है। आइए आगे देखते हैं। क्रमचय एवं संचय में क्या अंतर हो सकता है, एक उदाहरण से और स्पष्ट करते हैं। चार वस्तुएँ हैं, ए, बी, सी और डी। इनमें से तीन वस्तुओं का चुनाव कर रहे हैं, सिलेक्शन कर रहे हैं, यानी संचय कर रहे हैं, या इनको क्रम से सजा रहे हैं, अर्थात क्रमचय कर रहे हैं। तो एक विशेष ए बी सी हमारे पास एक चुनाव हो गया, सिलेक्शन हो गया, एक ग्रुप हो गया। वहीं यदि मैं इसके क्रम बदलूं तो हम देखते हैं इसके क्रम बदलते ही हमारे पास छह भाग हो जाते हैं, जबकि सजाने पर ये केवल, यानी समूह बनाने पर, संचय बनाने पर केवल एक रहता है, जबकि इसके क्रमचय छह हो गए। दूसरा देखते हैं, यदि मैंने दूसरा बनाया तो मैंने क्या देखा, ए बी डी, इसी के क्रमचय फिर से छह हो गए। छह प्रकार से इनका क्रम बदल करके लिखा जा सकता है। तीसरा संचय ए सी डी हो गया, इसका भी अगर मैंने क्रम बदला तो ये भी छह हो गए मेरे पास। और चौथा जो मेरा संचय बना वो बना बी सी डी, इसके भी क्रम बदलने से हम देखते हैं कि छह क्रमचय बन सकते हैं। अर्थात इस ए बी सी और डी में से अगर तीन वस्तुएँ मैं एक साथ ले रहा हूँ तो मेरा टोटल संचय हुआ चार, जबकि कुल क्रमचय हुए मेरे पास चौबीस। अर्थात क्रम बदलने पर क्रमचय और क्रम नहीं बदलें वही क्रम रहे, या क्रम बदलने से भी मान नहीं बदले वो हमारा संचय कहलाता है। इसके आधार पर आगे और देखते हैं। क्रमचय और संचय के बीच में फिर निश्चित तौर पर कुछ तो संबंध होता ही है, और वो संबंध बहुत महत्वपूर्ण है कि एनसीआर, जैसे हम क्रमचय को लिखते थे एन पी आर, इसी प्रकार संचय को लिखा एनसीआर। एनसीआर संचयों में से प्रत्येक संचय, हमने अभी देखा था एबीसी एक संचय, इसको हम क्रम बदल करके आर फैक्टोरियल क्रमचय में रख सकते हैं। अर्थात प्रत्येक संचय के संगत हमारे पास आर फैक्टोरियल हमारे पास क्रमचय है।
क्योंकि प्रत्येक संचय की आर वस्तुओं को आर फैक्टोरियल तरीके से हम सजा सकते हैं, पुनर्व्यवस्थित कर सकते हैं, इसलिए हमारे पास जो क्रमचय होंगे उनकी कुल संख्या हो गई जितना संचय है और उसके अलावा जो आर का फैक्टोरियल होता है उनका गुणा करना। अब ये हमारे पास हो गया क्रमचय, जबकि क्रमचय हम लिखते हैं एनपीआर। इसका आशय हुआ कि जो एनपीआर है वो बराबर होता है एनसीआर गुणा आर फैक्टोरियल के। इसके आधार पर हम एनसीआर निकाल सकते हैं कि एनसीआर होगा एनपीआर बटा आर फैक्टोरियल। और यहां यदि मैं एनपीआर को खोलें तो क्या आ जाएगा, फैक्टोरियल एन बटा एन माइनस आर का फैक्टोरियल। यह है क्रमचय का सूत्र। और इसी में जब हर संख्या में आर फैक्टोरियल गुणा हो जाता है तो वह बन जाता है क्रमचय का सूत्र, ना होकर के फिर वो हो जाता है संचय का सूत्र। यहां क्रमचय की तरह ही एक विशेष बात कि जो आर का मान है निश्चित तौर पर चूंकि हम एन में से सेलेक्ट कर रहे हैं, हमारे पास कुल एन संख्याएं हैं, उनमें से जब हम चुन रहे हैं तो जीरो हो सकता है लेकिन माइनस में नहीं हो सकता, और जितनी हमारे पास कुल संख्याएं हैं उससे ज्यादा भी नहीं हो सकता। अर्थात आर का मान जीरो से बड़ा हो सकता है या एन से छोटा हो सकता है। यहां ये मान जीरो के बराबर भी हो सकता है। ये विशेष बात कि आर का मान जीरो के बराबर भी हो सकता है, यानी हमने कोई सिलेक्शन ही नहीं किया या हमने सबको सेलेक्ट कर लिया, ये इसमें विशेष तौर पर हो सकता है। एक विशेष बात और कि जो जीरो का फैक्टोरियल होता है, हम जानते हैं ये जीरो फैक्टोरियल, जीरो फैक्टोरियल हमेशा एक होता है, यानी जीरो रखने पर भी हर में जीरो नहीं होगा क्योंकि जीरो फैक्टोरियल एक होता है। आइए आगे देखते हैं संचय सूत्र। अभी हमने जो देखा उसके आधार पर हम ये निश्चित तौर पर कह सकते हैं कि n विभिन्न वस्तुओं में से एक समय में अगर r वस्तुओं को लेकर बनने वाले संचयों की संख्या हमारे पास एनसीआर से प्रकट करते हैं, और ये एनसीआर का मान फैक्टोरियल एन बटा एन माइनस आर फैक्टोरियल गुणा आर फैक्टोरियल, और जो आर है वो जीरो से बड़ा, एन के बराबर या एन से छोटा भी हो सकता है। लेकिन संचय में हमें एक और विशेष बात कि आर का मान जीरो के बराबर भी हो सकता है, अर्थात हो सकता है हमने किसी को सेलेक्ट ही नहीं किया हो। अब मान लीजिए कि हमारे पास चार विभिन्न वस्तुएं हैं ए बी सी डी, इनमें से एक समय में दो वस्तुओं को लेकर संचय बनाना चाहें तो हम क्या करेंगे, फोर सी टू, और फोर सी टू करने के बाद फोर फैक्टोरियल बटा चार माइनस दो फैक्टोरियल यानी एन माइनस आर गुणा आर फैक्टोरियल करके जब हम इसको हल करते हैं तो हमारे पास छह आ जाता है। इसी को हल करने के लिए हम एक आसान तरीका भी अपना सकते हैं। हमारे पास फोर सी टू है, क्रमचय की तरह अगर हम सूत्र से करते हैं तो इस तरह से आता है। हम चाहें तो इसको आसान तरीके से भी कर सकते हैं। क्रमचय ध्यान करें, क्रमचय में होता है अगर ये फोर पी टू होता तब हम करते फोर इंटू थ्री, चार गुणा तीन कर देते। क्रमचय और संचय में थोड़ा सा अंतर है, इसमें आर फैक्टोरियल से डिवाइड होता है और आर फैक्टोरियल है यानी दो का फैक्टोरियल, दो के फैक्टोरियल का मतलब हो गया एक गुणा दो। अब हम देखें अगर हम इसको काटते हैं तो आसानी से हमारे पास वही संचय आ सकता है। एक और उदाहरण देखते हैं। मान लो मैंने लिया टेन सी थ्री, मुझे इसे आसानी से हल करना है। सूत्र में रख करके जो आता है उसका आसान तरीका, थ्री है नीचे तो दस गुणा नौ गुणा आठ, ये हुआ क्रमचय। अब इस क्रमचय को आर फैक्टोरियल से डिवाइड करना है यानी थ्री फैक्टोरियल यानी एक गुणा दो गुणा तीन। तो इस तरह से किसी भी संचय को हम इस आसान तरीके से भी हल कर सकते हैं। आइए आगे देखते हैं। कुछ नियम भी हैं। अब ये नियम उसी सूत्र से बने हैं जो हम सूत्र पढ़ चुके हैं। जैसे मान लिया कि हमारे पास r बराबर n है, अब जो हम पढ़ते हैं एनसीआर, अगर मेरे पास एनसीआर में आर एन के बराबर है तब मैं इसको कर दूंगा एन सी एन, और एन सी एन करते ही जैसे ही मैं सूत्र में मान रखूंगा तो ये आ जाएगा एन फैक्टोरियल बटा एन माइनस एन का फैक्टोरियल और फिर आ गया एन फैक्टोरियल। अब अगर हम ध्यान से देखें तो ये एन फैक्टोरियल से एन फैक्टोरियल कट गया और एन माइनस एन यानी जीरो फैक्टोरियल, और जीरो फैक्टोरियल होता है एक, अर्थात इसका मान हो गया एक। हम आगे इसको सीधा प्रयोग में ले सकते हैं कहीं पर भी। मान लो मुझे दे रखा है टेन सी टेन, मैं सीधा लिख दूंगा एक। मुझे दे रखा हो ट्वेंटी फाइव सी ट्वेंटी फाइव, मैं इसको चूंकि एन और आर दोनों बराबर हैं सीधा लिख दूंगा एक। मुझे इसको पूरी तरह से हल करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसी प्रकार अगर हम दूसरा नियम देखें एन सी जीरो, मान लो मैंने रखा एन सी जीरो, इसको भी सूत्र में रख के देखते हैं तो एन फैक्टोरियल बटा एन माइनस जीरो फैक्टोरियल गुणा में zero factorial, n minus zero factorial यानी एन फैक्टोरियल, ऊपर भी एन फैक्टोरियल है, कट गया, जीरो फैक्टोरियल यानी दोबारा से वन, यानी यहां पर भी आ गया एक। मतलब क्या हुआ कि अगर मेरे पास है ट्वेंटी फाइव सी जीरो, बिना हल किए मैं इसको सीधा एक लिख सकता हूं। किसी भी संख्याओं में से जब जीरो सेलेक्ट कर रहे हैं तो जीरो नहीं आएगा, वहां एक आएगा। तीसरा भी नियम है। इस तीसरे नियम में हम देखते हैं N C N minus R बराबर होता है एन सी आर के। इसका मतलब क्या है? दो ऐसे संचय जिनमें जितनी संख्याओं में से सेलेक्ट करना है वो बराबर है, अर्थात दोनों में एन बराबर है और दोनों के संचय भी बराबर है, तो निश्चित तौर पर जो आर की जगह लिखा हुआ है वह एन में से माइनस होने के बाद जो आता है उसके बराबर होगा, अर्थात N C N minus R. इसको एक उदाहरण से समझते हैं। मान लो मुझे दे रखा है टेन सी आठ, अगर मुझे इसको ध्यान से देखना होगा तो ये मेरा बराबर होगा टेन सी टेन माइनस आठ के।
अब ये दोनों बराबर होंगे, अर्थात मैं दस सी आठ करने के बजाय मैं सीधा निकाल सकता हूं दस सी दो करके। मुझे जरूरी नहीं है कि मैं इतना कठिन जाऊंगा। इस सूत्र का एक बड़ा फायदा है कि यदि इन एन और आर के बीच में बहुत कम डिफरेंस हो तो हम उस डिफरेंस के आधार पर, उस अंतर के आधार पर हम इसके संचय का मान निकाल सकते हैं। इसीलिए एन वस्तुओं में से जब हम आर वस्तु चुनते हैं, ये हमने आर वस्तु चुन ली, इसका मतलब क्या है कि एन माइनस आर वस्तुओं को अस्वीकार करने के समान है, यानी उनमें से जो हमने एन माइनस आर नहीं चुनी है, आर नहीं चुनी है, वो उनके बराबर होगा। चौथा देखते हैं जो इसी पर आधारित है, उसमें क्या कहता है कि यदि मेरे पास एन सी थ्री है और यही बराबर हो जाए एन सी फाइव के, यानी यहां और यहां में थोड़ा सा फर्क है, एन बराबर है, बीच में भी बराबर का निशान है, संचय भी बराबर है, तो निश्चित तौर पर दो कंडीशन हो सकती हैं। और वे दो कंडीशन क्या होंगी कि या तो ए और बी बराबर होगा तभी ये बराबर हो सकता है, भाई ए और बी बराबर है तो निश्चित तौर पर दोनों संचय बराबर है, या फिर निश्चित तौर पर अगर हम इस सूत्र के आधार पर देखें तो ए और बी का मान एन के बराबर होना चाहिए, अर्थात ए का मान एन माइनस बी के बराबर होगा, तब जाकर के हम इसमें कह सकते हैं कि ये संचय बराबर होंगे। अगर हम इसके आधार पर देखें तो हम बता सकते हैं कि बराबर है, यहां तीन है, पांच है, मान लो मेरे से पूछ लिया एन बताओ, बहुत आसानी से बता सकता हूं क्योंकि दोनों संचय बराबर हैं, तो तीन और पांच का टोटल आठ होता है। यानी मैं बिना ज्यादा गणित लगाए कह सकता हूं कि यहां एन का मान आठ होगा। आइए कुछ उदाहरण देखते हैं। यदि एन सी नाइन और एन सी एट, तो एन सी सत्रह का मान ज्ञात करना है। अब इसको करने के दो तरीके हो सकते हैं। एक तरीका तो क्या कहता है कि जब ये दो संचय बराबर हैं तो आप पूरा सूत्र लिखो, एन फैक्टोरियल बटा एन माइनस नौ फैक्टोरियल इंटू नौ फैक्टोरियल बराबर एन फैक्टोरियल बटे एन माइनस आठ फैक्टोरियल गुणा में आठ फैक्टोरियल। हमें इस तरह से इसको हल करना है और हल करना भी बहुत आसान है। इसमें क्या करना है, ऊपर चूंकि एन फैक्टोरियल है हम इसे हटा सकते हैं। फैक्टोरियल के प्रश्न आप पहले कर चुके हो। इसमें हमें क्या ध्यान देना होता है कि यदि कोई बड़ा फैक्टोरियल है उसको छोटे फैक्टोरियल के बराबर लाना। तो यहां n माइनस एन नाइन और n माइनस एट, हमें पता है n माइनस एट बड़ा है, इसको n माइनस नाइन के बराबर लाना है। और 9 फैक्टोरियल और 8 फैक्टोरियल में से 9 को 8 के बराबर लाना है। क्या कर सकते हैं, एक बटा, ये तो छोटा है, यहां तो हमने लिख दिया n माइनस नौ फैक्टोरियल, ये 9 बड़ा है, इस 9 को बाहर निकाल दिया और इधर हमने क्या किया, ये बड़ा है तो n माइनस आठ को बाहर निकाला तो अंदर आ गया n माइनस नौ फैक्टोरियल और 8 चूंकि छोटा ही है इसको वहीं रखा। कितना आसान हुआ कि हमारे पास n माइनस नौ से n माइनस नौ कट गया, 8 फैक्टोरियल से 8 फैक्टोरियल कट गया। अब जब हम इसको तिरछा गुणा करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा n माइनस आठ बराबर नौ और इसके आधार पर आ जाएगा n बराबर सत्रह। और जब n बराबर सत्रह आ गया है तब हम उसका मान निकाल सकते हैं। लेकिन अगर हमने नियमों को ध्यान में कर लिया तो हमें इतना नहीं करना होगा। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि एन सी ए यदि बराबर है एन सी बी के, तो निश्चित तौर पर या तो ए बराबर बी होगा या ए जमा बी बराबर एन होगा। यहां हमें दिखाई दे रहा है 8 और 9 बराबर तो नहीं है। अब अगर ये बराबर नहीं है तो फिर दूसरी ही शर्त हो सकती है। तो मैं यहां पर क्यों अपना समय खराब करूंगा, मैं सीधा लिखूंगा कि n बराबर 17। मुझे इस पूरे जो मेथड है उससे करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। सीधा मैंने अपना सूत्र लगाया और n का मान आ गया। अब इस n के मान से 17 सी 17, हम ध्यान करें एक और नियम पढ़ा था कि एन सी एन बराबर होता है 1। हमें इसमें भी सूत्र लगाने की जरूरत नहीं है, हम सीधा इसके आधार पर लिख सकते हैं 1।
तो जो प्रश्न आधे से एक पेज में होता है, हम उस प्रश्न को कुछ लाइनों में भी पूरा कर सकते हैं। आइए एक और उदाहरण देखते हैं। प्रमेय, कहने को यह प्रमेय है, लेकिन अगर हम इसको सिद्ध कर देते हैं तो यह प्रमेय हमारे लिए बहुत उपयोगी प्रमेय होगी। और इसको सिद्ध करने से हम इस तरह के सभी प्रश्नों को भी हल आसानी से कर सकते हैं। तो आइए हम इस प्रमेय को सिद्ध करते हैं। प्रमेय क्या है? एनसीआर जमा एनसीआर माइनस वन बराबर है एन प्लस वन सी आर के। हम क्या करते हैं, इसमें सबसे पहले बायां पक्ष लेते हैं और बायां पक्ष में अगर हम ध्यान से सूत्र लगाएं तो एनसीआर का सूत्र हो गया एन फैक्टोरियल बटे एन माइनस आर फैक्टोरियल गुणा आर फैक्टोरियल जमा एनसीआर में हो गया एन फैक्टोरियल बटे n minus r plus one, क्योंकि यहां एन माइनस आर माइनस होने के कारण से वो वन हो जाएगा, और फिर रहा आर माइनस वन फैक्टोरियल। अगर हम इसमें आगे देखें तो जैसा हमने पिछले प्रश्न में किया था, फैक्टोरियल का अपना नियम है बड़ी संख्या को छोटी संख्या में बदलना, बड़े फैक्टोरियल को छोटे फैक्टोरियल में बदलना, उससे प्रश्न जल्दी और आसानी से हो जाता है। तो पहला है एन माइनस आर, यहां है n minus r plus one, तो इसमें से इसको बाहर निकाल देंगे तो हमारे पास एन माइनस आर फैक्टोरियल आ जाएगा। इसी प्रकार आर फैक्टोरियल और आर माइनस वन फैक्टोरियल, यहां ये बड़ा है, यहां से आर बाहर निकाल देंगे तो अंदर आर माइनस वन फैक्टोरियल बचेगा। करते हैं, ऊपर है एन फैक्टोरियल बटे एन माइनस आर ऐसे की ऐसे रहेगा, इसमें कोई बदलाव नहीं है, लेकिन यहां से आर बाहर हो जाएगा और अंदर बचेगा आर माइनस वन फैक्टोरियल जमा, इधर भी एन फैक्टोरियल बटे ये बाहर आ जाएगा, अर्थात एन माइनस आर जमा एक बाहर आ गया तो अंदर बचा एन माइनस आर फैक्टोरियल।
R minus one तो छोटा ही है, इसलिए ये ऐसे की ऐसे रहेगा। अब यदि हम इन दोनों को ध्यान से देखें तो क्या-क्या कॉमन आ रहा है, हम देखते हैं हमारे पास n फैक्टोरियल ऊपर से दोनों में कॉमन है, नीचे अगर हम ध्यान से देखते हैं तो n माइनस आर फैक्टोरियल दोनों में कॉमन है, फिर r माइनस वन यहां दोनों में कॉमन है। तो हमने इसको आसान करने के लिए क्या किया, n फैक्टोरियल और इधर से n माइनस आर फैक्टोरियल और इसके साथ हमने r माइनस वन फैक्टोरियल को कॉमन निकाल दिया। कॉमन निकालने से यहां बचेगा एक बटे आर जमा यहां बच रहा है एक बटा एन माइनस आर जमा एक। अब यदि हम इसमें एलसीएम लें तो एलसीएम लेने पर हमारे पास आता है, पहले है एन फैक्टोरियल बटे n minus r factorial r minus एक फैक्टोरियल। अब जब हम लघुत्तम ले लेंगे तो हमारे पास नीचे आ जाएगा आर गुणा n माइनस आर प्लस एक और ऊपर आएगा n माइनस आर जमा एक जमा आर। जो हमें देखने में कठिन सा लग रहा था, ऐसा लग रहा था कैसे होगा, बहुत आसानी से केवल हमने इनके सूत्र लगाए, बड़े फैक्टोरियल को छोटे फैक्टोरियल में बदला, बदल करके जो कॉमन आ सकता था उसको कॉमन निकाला, जो शेष बचा उसमें से हमने लघुत्तम ले लिया। अब अगर हम ध्यान से देखें तो ये आर से आर कट गया, यहां बच रहा है एन प्लस एक और एन प्लस एक गुणा हो रहा है एन फैक्टोरियल से, यानी हमारे पास ऊपर आ गया एन प्लस एक फैक्टोरियल। नीचे देखते हैं एन माइनस आर फैक्टोरियल गुणा हो रहा है एन माइनस आर प्लस एक से, ये बराबर हो गया एन माइनस आर प्लस एक फैक्टोरियल। अब हम वापस जा रहे हैं, आर माइनस एक फैक्टोरियल आर से गुणा हुआ, हमारे पास हो गया आर फैक्टोरियल। यदि हम इसको ध्यान से देखें तो हमारे पास बन गया एन जमा एक सी आर और ये हो गया मेरा दायां पक्ष।
यानी बहुत आसानी से केवल सूत्र खोलना, बड़े फैक्टोरियल को छोटे फैक्टोरियल में लाना, उनमें से जो कॉमन आता हो उसे बाहर निकालना, बचे हुए में से लघुत्तम लेना और वापस पूर्व स्थिति में आते ही कितना भी बड़ा प्रश्न होगा वो हमारे लिए आसान हो जाएगा। आइए एक और उदाहरण देखते हैं। प्रश्न पत्र में 12 प्रश्न हैं जो क्रमशः 5 तथा 7 प्रश्न वाले दो खंडों में है, अर्थात एक पहला खंड है और एक दूसरा खंड है, जैसा प्रश्न पत्र में आता है। पहले खंड में हमारे पास 5 प्रश्न हैं, दूसरे खंड में 7 प्रश्न हैं, कुल मिलाकर के 12 प्रश्न हैं। एक विद्यार्थी को प्रत्येक खंड से न्यूनतम 3 प्रश्नों का चयन करते हुए कुल 8 प्रश्नों को हल करना है। इसका मतलब है कि अगर हम खंड 1 देखें तो इसमें अगर वो कम से कम 3 करता है तो उसे दूसरे खंड से 5 प्रश्न करने होंगे। खंड 1 से 4 करता है तो दूसरे खंड से 4 करने होंगे, और खंड 1 के पांचों प्रश्न कर लेता है तो उसे खंड 2 से 3 प्रश्न करने होंगे। यहां उसके पास 3 चॉइस हो गई कि उसे कैसे कैसे प्रश्न करने हैं। अब एक विद्यार्थी कितने प्रकार से प्रश्नों का चयन कर सकता है, तो हमने क्या देखा, उसका जो चयन करने का तरीका है, एक, वो खंड 1 से 3 प्रश्न एंड, मैं यहां एंड लगा रहा हूं क्योंकि उसे कुल मिलाकर के 8 प्रश्न करने हैं। खंड 2 से वो करेगा 5 प्रश्न, और या, या इसलिए करने तो कुल 8 ही प्रश्न है, या तो वो ऐसे चयन करेगा। दूसरा चयन क्या होगा उसका, दूसरा चयन हुआ खंड 1 से 4 प्रश्न या फिर एंड खंड 2 से 4 प्रश्न, उसके कुल मिलाकर के 8 प्रश्न हो जाएंगे। तीसरा चयन क्या होगा उसका कि खंड 1 से 5 प्रश्न एंड खंड 2 से उसने चुने 3 प्रश्न। तो यहां उसके पास 3 चॉइस हो गई। इन 3 प्रकार से वो उस प्रश्न पत्र को हल कर सकता है। हमने गुणन नियम और जमा नियम पढ़े हैं। जहां पर भी एंड आ जाता है वहां हमें गुणा करना है, और जहां या आ जाए वहां हमें जमा करना है। इतना सही तो नियम है। तो हमें क्या करना है, ये जो तीन हमें चुनने हैं वो चुनने हैं पांच में से, अर्थात फाइव सी थ्री। सात में से चुनने हैं पांच, लेकिन गुणा का निशान, गुणा सात सी पांच, या, या का मतलब जमा, पहले में से चार यानी पांच सी चार, दूसरे में से भी चार यानी सात सी चार, और तीसरी चॉइस पहले में से पांच अर्थात पांच सी पांच और दूसरे में से तीन। इस तरह से वो कुल प्रश्नों का चयन कर सकता है। तो निश्चित तौर पर आप सभी को संचय का जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल स्पष्ट हो गया होगा। आइए देखते हैं आज हमने क्या-क्या देखा। हमने देखा कि किसी भी संचय में जो हम चयनित वस्तुओं का जो क्रम है वो महत्वपूर्ण नहीं होता है, जबकि क्रमचय में होता है। यही अंतर है क्रमचय और संचय में। क्रमचय और संचय में अंतर करने के साथ-साथ हमने इनका संबंध भी देखा था कि किस तरह से एनपीआर बराबर होता है एनसीआर गुणा आर फैक्टोरियल के। फिर हमने संचय सूत्र देखा था क्रमचय सूत्र के आधार पर, और इसके बाद हमने कई प्रश्न भी इस पर आधारित किए। उम्मीद है आप संचय के सभी प्रश्नों को हल कर पाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।